अधियाज के पन्नों से तो कुछ कही सुनी चलिए आज सुनते हैं एक मुगल शैंचा के लालज फुराम कहानी मुगल शैंचा अकबर के बारे में तो आपने सुना ही होगा लेकिन ये शायद नहीं सुना होगा कि वो आम के कितने दिवाने थे अक्सर वो मिथला जाते थे लेकिन जब भी वहाँ जाते थे अपने बागानों के आम को बड़ा मिस करते थे तो फिर उन्होंने क्या किया? कुछ नहीं बस एक छोटा सा आम का बगीचा लगवा है जिसमें पूरे एक लाख आम के पेड़ थे और ये बगीचा आज भी आपको दिखेगा दरभंगा में लखी बाग के नाम से शेहनशा अक्बर ने तो आम के लालच में एक पूरा आम का बगीचा खड़ा कर दिया अगर आपके पास भी है कोई ऐसी लालच फुराम का आनी तो हमें बताइए